जो महिला ने जो आरोप लगाए हैं सर, मैं उनको निराधार ही कहूँगा। जो वो कहानी यहाँ पे बता रही है वो निराधार है। ये एक पूरा का पूरा अगर मामला देखेंगे आप तो एक ये पूरा मामला है ना, एक संयोजित ढंग से मुझे फंसाया गया, इस एक हनी ट्रैप की तरह से मुझे फंसाया गया। सन दो हज़ार सत्रह से मैं बांग्लादेश में काम कर रहा हूँ। ये महिला मुझे फरवरी दो हज़ार इक्कीस में मिलती है।
बांग्लादेश में किस कंपनी में थे, किस पद पे थे?
मैं एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था जो पावर प्लांट से रिलेटेड थे, जिसके अंदर मैं डी जी एम सर्विस हुआ करता था, डिप्टी जनरल मैनेजर। मैं खुद मैकेनिकल इंजीनियर हूँ। तो ये महिला मुझे फरवरी दो हज़ार इक्कीस में अप्रोच करती है, मुझे ही फ़ोन करती है। मेरे पास का कोई कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं था, ना ये मेरे फेसबुक पर अटैच थी। ये मुझे कांटेक्ट करती है महिला।
मैं रोकूंगा बीच में, कहाँ से कांटेक्ट किया, कैसे अप्रोच किया, बात तो हुई होगी ना आपकी कि कहाँ?
फरवरी दो हज़ार इक्कीस में ये मेरे ऑफिस में आई थी। मैं ऑफिस में नहीं था तो इन्होंने मेरा नंबर वहाँ से निकाला, मेरे नाम से मिलने आई थी, मुझे फ़ोन किया इन्होंने। तो उन्होंने बोला कि मैं कुछ आपको कुछ प्रोडक्ट दिखाना चाहती हूँ। मैंने ठीक है, आप जब भी ऑफिस टाइम में आप आइए।
दो हज़ार इक्कीस में लगभग मार्च में तो मेरा जो कंपनी है, मैं भी एक कंपनी में नौकरी किया। उन्होंने बांग्लादेश में Cultimax energy Bangladesh private limited company में नौकरी किया छः साल। तो मेरा कंपनी का जो मालिक है उनके पास, उनका कंपनी में मेरे को भेजा है मीटिंग करने के लिए। मिस्टर जॉन जो कंपनी ओनर है उनको, उनके साथ, और मेरा जो हस्बैंड है वो डी जी एम है सर्विस का, उनके साथ। तो फिर मेरा दोनों से कांटेक्ट किया, मीटिंग मेरा हस्बैंड के साथ हुआ है। उसके बाद उन्होंने मेरे को प्रपोज किया।
मैंने ठीक है, आप जब भी ऑफिस टाइम में आप आइए। तो ऑफिस टाइम में तो ये नहीं आई शुरू में, देर रात को मैसेज करना, फ़ोन करना, वीडियोस भेजना इन्होंने शुरू किया वहाँ से। फिर एक दिन ये ऑफिस में मुझसे मिलने आई, इन्होंने अपने प्रोडक्ट बताए कि आप मेरे की इनको सेल करने में हेल्प करें। हमने कहा नहीं, ये आपके क्वालिटी के प्रोडक्ट्स नहीं है। तो वहाँ से इनसे बातचीत शुरू हो गई। ये अपनी बड़ी बहन के यहाँ रहा करती थी, रात को वीडियो कॉल करना, इनकी बहन भी बात करती थी, ये भी बात करती थी। तो मुझे ज़्यादा कुछ समझ आया नहीं। उसके बाद में ये मेरे घर आने लगी, अक्सर आने लगी। अब अक्सर आने लगी तो एक पूरा इनका प्लान था, जो उसे कह सकते हैं, इनकी बहन भी आती थी, उसकी बच्चे भी आते थे, तो एक फैमिली जैसा माहौल बनाया।
आप ये बताइए भाई साहब की कोई सलमान खान है जो उनके पीछे लड़की का लाइन लग जाएगी? आप बताइए उनका उनका आप बताइए जो आपके आपको इस लड़की का क्या कमी है जो आपको रात में फ़ोन करेंगे? ये जो बोल रही है सारे झूठ बोल रही है। ये जो देखो देखो वो जो है, है, है ये जो है जो तो जो बोल रही है झूठ बोल रही है।
तो उसके बाद फिर आगे कैसे बातचीत शुरू हुई?
उसके बाद मैं उन्होंने प्रपोज किया जय तुम मेरे को शादी करोगी। फिर मैंने बोला नहीं, आप उम्र में भी बड़ा है, पोजीशन भी बहुत हाई है, आपका धर्म भी चेंज है, ये नहीं हो सकती है। फिर बोला मैं धर्म चेंज कर दूंगी तो तुम शादी करोगी। फिर मैंने बोला करके तो दिखाइए, मैंने ऐसे कैजुअली बोल दिया, बट मुझे नहीं पता था जो उन्होंने धर्म चेंज कर देगी।
धीरे धीरे मुझे लगा कि ये फैमिली माहौल है, आने लगे जाने लगे। और फिर इन्होंने कुछ कॉम्प्रोमाइज़ कंडीशंस में मेरी पिक्चर ली और इमीडिएटली मैं देखता हूँ इनके परिवार के चौदह पंद्रह व्यक्ति मेरे घर आते हैं, ज़बरदस्ती मेरे ऊपर दबाव डालते हैं कि आपको झूठे केस में फंसा दिया जाएगा, आपको रेप केस में फंसा देंगे हम, ये धर्म परिवर्तन करो आप, ये अप्रैल की घटना है। अब एकदम से रात को नौ बजे कोई आएगा और मैं एकदम से आश्चर्यचकित हो गया, हो क्या रहा है मेरे साथ में। तो मैंने वो पेपर एक साइन किया।
फिर उन्होंने क्या किया, बांग्लादेश कोर्ट जाके उसमें भी सौ सौ वकील ने उसको पूछा था जब तुमने धर्म चेंज करोगे उस लड़की का ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए, बोला नहीं, मैं मुस्लिम धर्म अपनी खुद मर्जी से मैंने धर्म परिवर्तन करना चाहती हूँ। फिर ग्यारह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में उन्होंने धर्म चेंज कर दिया।
उसके बाद ये फोर्स करने लगा कि मुस्लिम रीति के हिसाब से आप ये करो, मस्जिद में जाओ, ये मैं सब चीज़ों को मना करता गया। इवन दो जो मेरी पूजा करने की जगह थी वहाँ से भी सामान उठा के इन्होंने फेंक दिया। वहाँ मुझे समझ आया कि ये अब चीज़ें मेरे साथ गलत होनी शुरू हो गई हैं। मारपीट तो अक्सर ही हुआ करती थी इनके इनके परिवार के।
मारपीट कौन कौन करा करता है?
sonia akhtar खुद, इसके जो भी गांव के इसके जो भाई वगैरह आते हैं, कज़न, वो इसके जो भी दोस्त वगैरह आते हैं, मिलके एक पूरा गैंग था जिसके अंदर मैं बारह से तेरह लोग थे। ये ये सब मिलके बारी बारी आया करते थे।
अच्छा, आप एक बात बताइए, ये दो हज़ार इक्कीस साल में मेरा शादी हुई है, अब लगभग तेईस साल है, तीन साल होने वाला है। अब एक बात बताइए, किसी आदमी के ऊपर इतना ज़बरदस्ती हुआ है तो दो साल कैसे बांग्लादेश में थी? आप उनको पूछिए, जे ज़बरदस्ती किसी को धर्म चेंज कर सकती है, वो भी इस उम्र में। आप उनको पूछिए, और इतनी साल आप कहाँ थी, इतनी साल आप कहाँ थी, आप उनको जाके पूछिए प्लीज़।
तो इस बीच आपने एक फ्लैट भी दिलवाया था, तो कितनी कीमत का था, कहाँ पे दिलवाया था, थोड़ा बताइए इस बारे में।
लगभग वो पचास लाख का होगा सर, ढाका के अंदर ही है वो फ्लैट, वो इन्हीं के नाम पे है, मैंने इनको दिलवाया था सर। ठीक है सर, वो भी एक ज़बरदस्ती मेरे से, इवन दो जो मेरे भी जो भी मैं सोना पहनता था वो सब इन्होंने उतार लिया मेरा वहाँ पे, जो भी मैं पहनता था सब इन्होंने वहीं रख लिया। बहुत लीस्ट सामान था जो मुझे दिया गया, जो भी कीमती चीज़ थी इन्होंने मेरी घड़ी है, जूते हैं, सब रख लिए।
वो कह रहे कि मैंने एक ढाका में करीबन पचास लाख से ज़्यादा कीमत का फ्लैट दिला के पहले दबाव बना के फ्लैट दिलवाइए और मैंने फ्लैट दिलवाया।
नहीं नहीं, ये झूठ है, झूठ है। एक तो साहब वो जो बोल रही है सब झूठ बोल रही है, मेरे ऊपर झूठ एग्जाम लगा रही है। सच्चाई अपने आप सामने आ जाएगी, सारे जांच चल रही है, सच्चाई वास्तव में सामने आ जाएगी, जो सच है आपको सबको पता लग जाएगी।
मैंने इनको बोला कि मैं अब आपसे सेपरेशन चाहता हूँ, उसके लिए तैयार नहीं थी, सेपरेशन नहीं चाहते। मैंने क्यों सेपरेशन नहीं चाहिए? बोले मुझे तो ज़्यादा पैसे चाहिए। मैंने कहा जो बांग्लादेश का रूल आपको कहता है, जो मेंटेनेंस कहता है, जो बच्चे की गार्जियनशिप करता है, मैं करने को तैयार हूँ। उसी चलते ही मैंने वहाँ की अदालत के अंदर अपना डिवोर्स का मुकदमा फाइल कर दिया, जो कि वहाँ पे विचाराधीन है। इसी चलते ये भारत में आ गई हैं।
वो एक करोड़ ना दस करोड़ भी मेरे को देगी, मैं कभी ज़िंदगी में उसको डिवोर्स नहीं दूंगी, ना मैं उसको कभी छोड़ूंगी, मैं उसके साथ ही रहूंगी। वो शादी किया उसको निभाना ही पड़ेगा, उसको मेरा बच्चा का ज़िंदगी का सवाल है, उसको भी बाप का जरूरत है।
सर, आपकी फैमिली में यहाँ पे कौन कौन है?
मेरी वाइफ है, मेरे दो बच्चे हैं। या
तो सर अब आपका किस तरीके से देख रहे हैं, क्या आगे आपका कदम बढ़ाएंगे किस तरीके से?
सर, मैं पहले भी बहुत क्लियर था, आज भी बहुत क्लियर हूँ। जो भी कानूनी रूप से सेटलमेंट होगा बांग्लादेश लॉ के हिसाब से, जो भी मैंने किया है वो बांग्लादेश लॉ के हिसाब से वहाँ किया है, मैं उसको वहाँ पे पूरी तरह से सेटल करने के लिए तैयार हूँ और मैं करूँगा।
तो जब जब तुमने शादी किया, कहाँ थी तुम्हारा बीबी? बताओ, तुम्हारा बीबी से इतना प्यार है, लगाम है, तुमने दूसरी की जिंदगी क्यों खराब किया? तुमने दूसरी शादी क्यों किया है? उसको जवाब चाहिए। अब बताइए उनको, क्यों तुमने दूसरी शादी किया? उसको रखना ही पड़ेगा। मुझे नहीं पता है उसका कौन बीबी है कौन क्या है।